Hello friends, welcome back to my channel RJ beauty and lifestyle. तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि हमें किस तरह से बिल्कुल प्रॉपर वे में मेकअप को रिमूव करना चाहिए। तो सबसे पहले अगर आपने ये वाला मेकअप लुक नहीं देखा है तो जाके देख लीजिए, वीडियो अपलोड कर दी है। और ये मेकअप लुक मैंने बहुत ही अफोर्डेबल एन वाई बे ब्रांड से क्रिएट किया है, वन ब्रांड मेकअप ट्यूटोरियल है, तो आप जाके देख सकते हो। बहुत ही ईजीएस्ट वे में मैंने आपको इसे करना बताया है और बहुत सारे टिप्स एंड हैक्स भी शेयर किए हैं, तो आप जाके देख सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं अपने बालों को पीछे की तरफ कर लूँगी। आप जब मेकअप क्लीन करते हो तो आपके हेयर्स आपके फेस पे नहीं आने चाहिए, वरना वो बहुत ही परेशान करते हैं। तो उसके बाद में मैंने लेंस लगा रखे थे। तो मेक श्योर कि अगर आप जब भी मेकअप क्लीन कर रहे हो तो आप अपने लेंस पहले ही निकाल दें, वरना आपको जब मेकअप क्लीन करोगे तो आपको अपनी आइज़ में इरिटेशन हो सकती है। आपने जो भी ज्वेलरी पहन रखी हो वो निकाल देनी है, लैशेज़ लगा रखे हो वो भी निकाल देने हैं। और आप मेकअप क्लीन करने के लिए बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं जो यूज़ कर सकते हो। मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ स्टे क्वर्की का मेकअप क्लिनजिंग वाटर। आप मिसेलर वाटर यूज़ कर सकते हो, क्लिनजिंग लोशन यूज़ कर सकते हो, क्लिनजिंग मिल्क यूज़ कर सकते हो। आजकल मेकअप क्लिनजिंग स्पॉन्ज भी आने लगे हैं, आप उनका भी यूज़ कर सकते हो। तो बहुत ही जल्दी मैं इन मेकअप क्लिनजिंग स्पॉन्ज जो हैं उनका भी रिव्यू शेयर करूँगी। तो अभी मैंने यूज़ किया है स्टे क्वर्की का क्लिनजिंग वाटर। इसे मैं अभी काफ़ी दिनों से यूज़ कर रही हूँ ताकि अच्छा खासा यूज़ कर लूँ और उसके बाद मैं इसका ऑनेस्ट रिव्यू आपके साथ में शेयर कर सकूँ। तो आप देख सकते हो कि किस तरह से ये मेरा मेकअप रिमूव कर रहा है। बहुत ही अच्छे से मेकअप को मेल्ट करके रिमूव कर रहा है। तो मैं आपको वन साइड का रिमूव करके दिखा रही हूँ ताकि आप डिफरेंस देख सको। आपको सबसे पहले अपना आई मेकअप रिमूव करना चाहिए, उसके बाद लिपस्टिक रिमूव करनी चाहिए एंड देन आपको अपना बेस हटाना चाहिए। आप बेस पहले हटा दोगे और फिर आई मेकअप करोगे तो आपको फिर से अपना पूरा फेस क्लीन करना पड़ेगा। तो इससे बेटर है कि आप पहले आई मेकअप और लिपस्टिक हटा लें। अब मैं अपना पूरा फेस क्लीन कर लूँगी। अभी आपको वीडियो देख के ऐसा लग रहा होगा कि मैं बहुत ही भारी हाथ से बिल्कुल हार्श तरीके से अपने फेस को क्लीन कर रही हूँ, मगर ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं अपने फेस को बहुत ही जेंटल हैंड के साथ में क्लीन कर रही हूँ। वीडियो की स्पीड बढ़ा दी है इसलिए आपको ऐसा लग रहा है, और आपको भी बिल्कुल जेंटल हैंड के साथ में ही बिल्कुल कम प्रेशर के साथ ही अपने फेस को क्लीन करना होता है, वरना आपकी स्किन डैमेज हो सकती है। आपको थोड़ी-थोड़ी क्वांटिटी में वाटर को लेते रहना है और अपना फेस क्लीन करते रहना है। और क्लीन करने के लिए मैंने यहाँ पर जो टिश्यूज़ आते हैं, मेकअप क्लींजिंग टिश्यूज़, उनका यूज़ किया है। इसे फेशियल टिश्यूज़ भी कहते हैं। तो आपको ये मार्केट में इजीली अवेलेबल हो जाते हैं, तो इन्हीं का यूज़ किया है। आइज़ को काफ़ी अच्छे से अच्छे से बिल्कुल रिमूव कर देना है, बिल्कुल कुछ भी प्रोडक्ट आपके आइज़ में नहीं रहना चाहिए। तो मेकअप अच्छे से क्लीन हो गया है। और उसके बाद में डबल डीप क्लिनजिंग करने के लिए मैंने यहाँ पर क्लिनजिंग मिल्क यूज़ किया है। आप किसी भी ब्रांड का कोई भी क्लिनजिंग मिल्क यूज़ कर सकते हो। गुड वाइब्स की बहुत ही अच्छी मेकअप क्लिनजिंग रेंज है, आप उनका यूज़ कर सकते हो। गुड वाइब्स के मेकअप क्लींजर का रिव्यू मैंने अपने चैनल पर अपलोड किया है। Good Vibes green tea oil control makeup cleansing lotion का रिव्यू शेयर किया है। बहुत ही अच्छे से डिटेल में मैंने सब कुछ उस प्रोडक्ट के बारे में बताया है, तो आप जाके देख लेना, आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। तो यहाँ पर मैंने क्लींजिंग मिल्क को अच्छे से हटा दिया है ताकि जो भी कुछ भी थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा रह गया हो तो वो निकल जाए और मेकअप फेस पे बिल्कुल भी ना रहे। एंड इसके बाद में आपको अपने फेस को वॉश करना होता है किसी भी अच्छे माइल्ड फेस वॉश से, तो मैं वो कर देती हूँ। एंड फेस वॉश करने के बाद में आपको अपने फेस को अच्छे से ड्राई कर लेना है एंड then उसके बाद में आपको टोनर यूज़ करना है। आपको टोनर ज़रूर यूज़ करना है, तभी आपके जो स्किन के पोर्स होते हैं ना वो श्रिंक हो जाते हैं टोनर यूज़ करने से। एंड उसके बाद में आपको मॉइस्चराइज़र लगाना है। तो मॉइस्चराइज़र के लिए मैंने बेला वीटा का नीम एंड तुलसी वाला जो फेस जेल आता है इसको लगाया है। अच्छे से हैंड में वार्म कर देना है और उसके बाद में आपको अपनी स्किन पे इसे पैड करते हुए स्किन में एकदम एब्जॉर्व कर देना है। तो इस जेल का रिव्यू भी मेरे चैनल पर अपलोड है। ऑयली स्किन के लिए, पिंपल स्किन के लिए बहुत अच्छा जेल है। हमने आंखों में कितना कुछ किया होता है, लेंस लगाए, लैशेज़ लगाए, तो हमें अपनी आंखों पर भी ध्यान देना होता है। तो इसलिए मैंने आईज़ में आई ड्रॉप्स डाली है। आप कोई भी आई ड्रॉप्स डाल सकते हो जो आपको सूट करती है। एंड लिप्स पे मैंने लिप बाम लगाई है ताकि लिप्स भी मॉइस्चराइज हो जाए। तो फेस अच्छे से क्लीन हो चुका है, आप देख सकते हो। तो यही प्रॉपर वे होता है मेकअप को क्लीन करके उसके बाद में हमें अपने फेस की कैसे केयर करनी चाहिए। तो I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरह की और भी अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए, मेकअप वीडियोस देखने के लिए, प्रोडक्ट रिव्यूज़ देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना और पास में जो बेल बटन है उसे ज़रूर प्रेस कर देना। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ।